हेलो दोस्तों, तो एक बार फिर से स्वागत है हमारा यूट्यूब चैनल Mission2 पे। तो दोस्तों आज हम लोग इस वीडियो में देखने वाले हैं क्लास एट का Term 2 का Math का इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन। ठीक है, Math का इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन, इसमें कौन-कौन से Math का कौन-कौन सा चैप्टर से कौन-कौन सा क्वेश्चन पूछेगा। ठीक है, हम इसमें क्या करेंगे ना, सब चैप्टर का इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को इसमें लिए हैं। ठीक है, और आप लोग को पता है कि ये जो झारखंड बोर्ड की तरफ से इसका Model Set अभी तक जारी नहीं हुआ है। काफ़ी बच्चे का कमेंट आ रहा था, ठीक है, कि कब जारी होगा। ठीक है, तो क्यों हम लोग उसका ज़्यादा वेट करें, जब आएगा तो हम लोग देख लेंगे। ठीक है, और इस इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन को अगर देख लेते हैं, इस कॉन्सेप्ट को पकड़ लेते हैं तो Model Set आप लोग आराम से बना लेंगे। ठीक है, तो इसमें कौन-कौन से चैप्टर आने वाले हैं सबसे पहले उसको हम लोग देखते हैं। ठीक है, ये आप लोग का एग्ज़ाम जो होने वाला है 28 जून को। ठीक है, 28 जून को पहला टर्म में ही पहला एग्ज़ाम ही Math का होने वाला है। ठीक है, तो देखिए इसमें कौन-कौन से चैप्टर को कंसीडर किया गया है। देखिए सबसे पहला चैप्टर जो है गुणनखंड, ठीक है, दूसरा है एक चर वाले रैखिक समीकरण, ठीक है, तीसरा है राशियों की तुलना, चौथा है चतुर्भुज को समझना और पांचवा है प्रायोगिक ज्यामिति और छठा है त्रिमितीय आकृति का क्षेत्रफल। तो दोस्तों इसमें छः चैप्टर को रखा गया है, छः चैप्टर इस Term 2 में आप लोग को आने वाला है। ठीक है, तो मैं क्या करता हूँ ना कि इसको बारी बारी से प्रत्येक चैप्टर को, ठीक है, सब सब चैप्टर को एक एक वीडियो में हम बना देते हैं। ठीक है, आज इस वीडियो में हम लोग गुणनखंड को देखने वाले हैं। गुणनखंड का 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को देखेंगे। ठीक है, गुणनखंड का 20 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को इस वीडियो में हम लोग देखेंगे। इसके बाद वाले जो वीडियो आएगा, ठीक है, एक चार वाले रैखिक समीकरण, ये हम दो दिन में, दो दिन में ही कवर करवा देंगे ये छः वो वीडियो को। ठीक है, तो आप लोग आज देखिए इसको गुणनखंड वाले वीडियो को। ठीक है, तो ज़्यादा लेट ना करते हुए हम लोग क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये गुणनखंड चैप्टर से कौन-कौन से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले अगर चैनल को subscribe नहीं किए हैं तो subscribe कर लीजिए। ठीक है, इससे क्या है कि हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। और अभी हम तो गुणनखंड चैप्टर बता रहे हैं, ठीक है, इसके बाद वाले चैप्टर को जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा वो भी बताएंगे। ठीक है, जितने भी छः वो चैप्टर है, छः वो चैप्टर का एक एक करके सीरीज बाय सीरीज करके वीडियो आते रहेगा। ठीक है, तो चैनल को subscribe कर बेल आइकन बटन को भी प्रेस कर लीजिएगा। ठीक है, चलिए तो देखते हैं हम लोग गुणनखंड चैप्टर से कौन कौन सा क्वेश्चन है। लिखा हुआ है संख्या 18 और 30 का गुणनखंड करें। तो दोस्तों जब भी गुणनखंड करने बोलेगा यहाँ पे, ठीक है, तो 18 को एक जगह लिखेंगे और 30 को एक जगह लिखेंगे। ठीक है, 18 को अगर हम लोग तोड़ते हैं तो कैसे तोड़ेंगे बताइए। 18 को अगर इधर से हम तोड़ते हैं, ठीक है, रफ करते हैं इधर, 9 दूनी 18, 3 तिया 9, ठीक है, और टूटेगा नहीं टूटेगा, तो इसको हम लोग ऐसा लिख सकते हैं 2 इंटू थ्री इंटू थ्री, है ना। इसी तरह से 30 को भी अगर हम लोग तोड़ते हैं तो 30 को अगर तोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, चलो तोड़ के देख लेते हैं हम लोग। पहले दो से तोड़ो, दस तिया नहीं, पंद्रह दूनी तीस, फिर पाँच तिया पंद्रह, ठीक है। तो ऐसा नहीं सकते हैं two into three into five, ठीक है। तो ये था हम लोग का ये इसका आंसर, ठीक है। इस तरह से हम लोग इसका गुणनखंड करेंगे, ठीक है। इसको नोट डाउन कर लो। इसके बाद से और किस टाइप से क्वेश्चन आएगा, लिखा हुआ रहेगा पंद्रह एक्स और पंद्रह का सार गुणनखंड करें, ठीक है। सार गुणनखंड का मतलब होता है दोस्तों कॉमन निकालना। तो सबसे पहले लिखेंगे फाइव एक्स एक जगह, ठीक है, और एक जगह लिखेंगे पंद्रह, और दोनों को तोड़ेंगे। तो फाइव एक्स को अगर हम लोग तोड़ते हैं तो कैसे लिखेंगे, फाइव इंटू एक्स, ठीक है, और पंद्रह को अगर हम लोग तोड़ते हैं तो कैसे लिखेंगे, थ्री इंटू फाइव। अब ये दोनों में जो मिल रहा है, दोनों में जो मिल रहा है उसको हम लोग क्या करेंगे, ऐसे लाइन दे देंगे, ठीक है। और इसमें सार गुणनखंड क्या हो गया, दोनों में कॉमन क्या हम लोग का पाँच है, ठीक है। तो लिखेंगे सार गुणनखंड, सार गुणनखंड इज इक्वल टू फाइव, ठीक है, इज इक्वल टू फाइव हो जाएगा, ठीक है। इसी तरह से नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाँ, इसका भी सार गुणनखंड बोल रहा है। जब भी सार गुणनखंड बोलेगा तो सबको एक जगह सबसे पहले लिख लेंगे, three x six x square और नाइन एक्स क्यूब, ठीक है। उसके बाद इसको हम लोग तोड़ेंगे, इसको टुकड़ा टुकड़ा करेंगे तो थ्री इंटू एक्स और सिक्स को कैसे लिख सकते हैं हम लोग, two into three into x into x, ठीक है। अब इसके बाद नाइन को भी अगर तोड़ते हैं तो कैसे लिखेंगे, थ्री इंटू थ्री इंटू है ना x into x into x, ठीक है। अब इसके बाद देखिए यहाँ पे कॉमन तीनों में क्या क्या मिल रहा है, ठीक है। तो तीन कॉमन, तीन तीनों में है, हाँ है तीन तीनों में है। चलो ये हो गया एक, और क्या मिल रहा है, एक्स भी मिल रहा है तो एक्स भी मिला दो, ठीक है। और क्या, और कुछ मिल रहा है, नहीं मिल रहा है। अब तो दोनों में मिल रहा है, लेकिन ये तीसरा वाला में तो मिलेगा ही नहीं, क्योंकि दो ही उसमें है ही, है ना, दो ही अंक। अब यहाँ पे देखिए इसका सार गुणनखंड क्या हो जाएगा, आप लोग खुद बता सकते हैं। सार गुणनखंड इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, थ्री इंटू एक्स, तो three into x is equal to three x, three x, ठीक है। ये हो जाएगा इसका आंसर थ्री का। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि टेन एक्स प्लस पच्चीस एक्स वाई का गुणनखंड करें, ठीक है। तो कैसे करेंगे इसका गुणनखंड हम लोग, देखिए इसको ध्यान से लिखेंगे। यहाँ पे टेन एक्स को अगर हम लोग यहाँ पे लिख देते हैं, जब पहले पहले क्वेश्चन लिख लेते हैं ना, पच्चीस एक्स वाई, हाँ टेन एक्स को ऐसा नहीं लिख सकते हैं, टू इंटू फाइव है ना इंटू एक्स, ये हो गया एक जगह। उसके बाद बीच में प्लस है, प्लस दे देंगे। पच्चीस को नहीं सकते हैं five into five into x into y, ठीक है। अब देखो यहाँ पे दोनों में कॉमन क्या मिल रहा है वो देखो, तो फाइव मिल रहा है, हाँ ठीक है, एक्स मिल रहा है। अब दोनों में जो कॉमन मिल रहा है उसको हम लोग बाहर निकाल देंगे, फाइव एक्स को बाहर निकाल देंगे, तो अंदर यहाँ पे क्या बचा, इसमें जब फाइव एक्स बाहर निकल गया तो अंदर क्या बचा, टू बचा। और यहाँ पे फाइव एक्स निकाल दिए तो क्या बचा अंदर में, फाइव वाई। तो ये हो जाएगा इसका गुणनखंड, ठीक है, इसका क्या हो जाएगा, ये गुणनखंड हो जाएगा। इसके बाद हम लोग देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है, इसको नोट डाउन कर लो। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं गुणनखंड में और किस टाइप से क्वेश्चन पूछेगा। हाँ, यहाँ लिखा हुआ पच्चीस ए बी और प्लस पच्चीस बी का गुणनखंड करें। देखिए दोस्तों ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन पूछ सकता है, ठीक है। यहाँ पे देखिए पच्चीस ए बी, सबसे पहले लिखते हैं यहाँ पे पच्चीस ए बी, ठीक है, फिर प्लस पच्चीस बी, ठीक है। उसके बाद हम लोग इसको क्या करेंगे, पच्चीस को तोड़ेंगे सबसे पहले, तो ऐसा नहीं सकते हैं five into five into A into B, ठीक है। उसके बाद यहाँ बीच में प्लस का साइन है तो प्लस देंगे, और पच्चीस को नहीं लिख सकते हैं फाइव इंटू फाइव और इंटू में क्या है, बी है, तो बी का बी लिख देंगे। अब देखो यहाँ पे दोनों में कॉमन क्या मिल रहा है वो चीज़ को देखो, तो फाइव मिल रहा है, फाइव मिल रहा है, और मिल रहा है, हाँ एक और फाइव मिल रहा है, एक और फाइव मिल रहा है, अच्छा बी भी मिल रहा है तो बी भी मिल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे देखो five into five into B, तीन चीज़ कॉमन मिल रहा है ना, तो यहाँ लिख सकते हैं हम लोग पच्चीस है ना, पाँच पच्चीस और बी, पच्चीस बी बाहर हो गया, और अंदर क्या बचा, यहाँ पे सिर्फ क्या बचा, देखो यहाँ पे सिर्फ का सिर्फ बचा ए, तो ए लिख देंगे, प्लस देंगे, और यहाँ पे क्या सिर्फ बचा, अच्छा यहाँ तो तीनों चीज़ निकल गया, तो सब तीनों चीज़ जब निकल जाएगा तो अंदर क्या बचेगा, सिर्फ सिर्फ का वन बचेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका गुणनखंड, ठीक है, आपका आंसर ये वाला होगा, ठीक है। तो आपको तो पूरा बनाना है चूँकि ये तो सब्जेक्टिव क्वेश्चन है। इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। हाँ, यहाँ पे लिखा हुआ है थ्री एक्स माइनस छत्तीस का गुणनखंड करें, तो ये भी सेम इसी तरह से बनाएंगे हम लोग, लिखेंगे यहाँ पे थ्री एक्स माइनस छत्तीस है ना, उसके बाद थ्री एक्स को ऐसे लिखेंगे थ्री इंटू एक्स माइनस छत्तीस को कैसे लिखेंगे बताइए, टू इंटू टू, दो दूनी चार, तिया बारह, तिया छत्तीस, ठीक है, ऐसे लिखेंगे। और, और कुछ है नहीं है। अब यहाँ पे क्या करेंगे, देखो दोनों में कॉमन क्या मिल रहा है वो चीज़ देखो, तो कॉमन इसमें हम लोग को थ्री मिल रहा है और थ्री मिल रहा है, एक्स मिल रहा है नहीं मिल रहा है, तो थ्री को कॉमन ले लेंगे, अंदर क्या बचा, एक्स बचा, इस वाले देखो ये साइड देखो एक्स बचा है ना, और ये साइड क्या बचा, दो दूनी चार तिया बारह, तो ये हो जाएगा इसका गुणनखंड, ठीक है। इसी तरह से आप लोग को बनाना है दोस्तों, ठीक है, दो दो मार्क्स का, तीन तीन मार्क्स का क्वेश्चन इस तरह से रहेगा, तो आप लोग को इस तरह से बनाना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग।
हाँ, यहाँ लिखा हुआ है x square minus a x minus b x plus का गुणन प्लस ए बी का गुणनखंड करें, ठीक है। तो इसको कैसे हम लोग गुणनखंड करेंगे, जैसे ही यहाँ पे आप लोग को चार टाइप से रहेगा, ठीक है, चार अंक का दिया रहेगा यहाँ पे, तो आप लोग को क्या करना है, यहाँ पे दो दो का पेयर बना देना है, ठीक है। ये दो और ये दो, दो दो का क्या करना है, पेयर बना देना है, और दोनों में फिर देखना है कि कॉमन क्या मिल रहा है। तो अब देखो ये साइड अगर हम लोग देखते हैं तो कॉमन क्या मिल रहा है, ठीक है। अच्छा एक बार हम लिख देते हैं क्वेश्चन को, माइनस ए एक्स, फिर क्या है बीच में माइनस, फिर b x plus a b, ठीक है। ये क्वेश्चन है आपका, ठीक है। हम लोग इसका एक अलग पेयर बना दिए, इसका अलग पेयर बना दिए। अब देखो ये दोनों में कॉमन क्या मिल रहा है, तो कॉमन मिल रहा है एक्स, है ना, एक्स मिल रहा है, अंदर क्या बचा, एक्स बचा, और यहाँ पे क्या बचा बताइए, जब एक्स निकल गया तो ए बचा, ठीक है, माइनस। अब यहाँ पे ये दोनों इसमें देखो, ठीक है, इसमें देखो, इसमें कॉमन क्या मिल रहा है, बी मिल रहा है, तो बी लिख लेंगे, और कुछ मिल रहा है नहीं मिल रहा है, तो अंदर क्या बचा एक्स, और यहाँ पे क्या बचा, बी निकल गया तो प्लस ए। अच्छा ये जब माइनस में रहेगा ना, ये जब माइनस में रहेगा यहाँ पे, ठीक है, तो ये कॉमन जब भी निकलेगा तो ये साइन चेंज हो जाता है, प्लस वाला माइनस हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, जब एक्स बी निकल जाएगा तो यहाँ पे बचेगा ए, ठीक है। और आप लोगों को पता होना चाहिए ये वाला और ये वाला हर हाल में बराबर आना चाहिए, नहीं आएगा तो समझ लेना गलत है, ठीक है। अब देखो ये वाला एक साइड लिखो, ठीक है, एक्स माइनस बी को एक साइड लिखो और ये एक्स माइनस ए को एक साइड लिखो, एक्स माइनस ए, ठीक है। तो ये दोनों आप लोग का गुणनखंड हो जाएगा, ये दोनों को एक ही लिखना है, ठीक है, जब बराबर आ जाएगा तो दोनों को एक ही लिखना है, तो ये हो जाएगा इसका आंसर, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे एट नंबर क्वेश्चन है, ए एक्स स्क्वायर प्लस चौदह ए प्लस उनचास व्यंजकों का गुणनखंड करें। तो गुणनखंड कैसे करेंगे, ठीक है, जब भी इस तरह से तीन अंक वाला दिया रहेगा तो आप लोग को क्या करना है, फर्स्ट और लास्ट को क्या कर देना है, गुना कर देना है, ठीक है। तो फर्स्ट और लास्ट को अगर हम गुना करते हैं साइड में तो हो जाएगा उनचास ए स्क्वायर, ठीक है। और इसको ऐसा तोड़ना है कि इस बीच वाले के बराबर जोड़ने या घटाने पे आना चाहिए। तो देखिए दोस्तों उनचास को अगर हम लोग seven a into seven a से अगर तोड़ते हैं तो कितना हो जाता है, उनचास ए स्क्वायर हो जाता है, ठीक है, सत्ते सत्ते उनचास A square, A A A square. अब देखो ये सात और सात को अगर हम जोड़ते हैं, सात और सात को जोड़ते हैं, बताओ ये बीच वाले के बराबर आ रहा है या नहीं आ रहा है। हम बोले दोस्तों कि ये जोड़ने पे या घटाने पे दोनों पे एक में आना चाहिए, ठीक है। अब देखो इसको लिखना कैसे, मेन चीज़ यही होता है, रोल यही होता है इसका कि लिखना कैसे। ए स्क्वायर को एक जगह लिख दो, बीच में अभी छोड़ दो, ठीक है, बीच में मतलब हम लिखने सिखा रहे हैं अभी हम लोग, फिर फोर्टी नाइन लिख दिए यहाँ पे, ठीक है। अब बीच वाले को कैसे लिखेंगे, लिखेंगे प्लस Seven a plus seven a, ठीक है, इतना हम लोग इसको लिख देंगे। अब देखो ये सेवन ए सेवन ए हो के फोर्टीन ए हो या होगा या नहीं होगा, ठीक है। कहने का मतलब कि ये वाला पार्ट को हम लोग इस टाइप से लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, चूँकि वही तो लिखे हैं, सात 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 चौदह होता है, है ना। चलो अब इसको हम लोग क्या करेंगे, दो दो का पेयर बनाएंगे, जिस तरह से ऊपर में क्वेश्चन किए थे, है ना, उसी तरह से। अब देखो ये दो दो का जब पेयर बनाएंगे तो यहाँ पे कॉमन क्या निकलेगा, ए निकलेगा, अंदर क्या बचेगा, ए प्लस और क्या बचेगा, यहाँ से ए जब निकल जाएगा तो सिर्फ सेवन बचेगा। चलो उसके बाद प्लस यहाँ पे क्या निकलेगा, सेवन निकलेगा, यहाँ देखो सेवन निकलेगा, चूँकि ये उनचास कट जाएगा। अब अंदर क्या बचा, ए, और प्लस क्या बचेगा, सत्ते सत्ते उनचास, सात बचा अंदर में। देखो सत्ते सत्ते उनचास, एक बार देखो यहाँ से इसको कैलकुलेशन करके देखो ऊपर वाला, ठीक है, ए ए ए स्क्वायर, ठीक है, फिर ए सेवन तो सेवन ए, है ना, फिर यहाँ से करके देखो सेवन ए तो सेवन ए, फिर सत्ते सत्ते उनचास, ठीक है। तो देखो और हम क्या बोले थे, ये वाला, ये वाला और ये वाला हर हाल में बराबर आना चाहिए, नहीं आया तो आपका गलत है, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ए प्लस सेवन एक जगह, ये वाला और ये वाला ए प्लस सेवन एक जगह, और ये वाला जो पार्ट है जो बराबर आया दोनों को एक लिखेंगे तो ए प्लस सेवन ये हो जाएगा, ठीक है। तो ये हो गया इसका गुणनखंड। तो दोस्तों यहाँ पे आप लोग को गुणनखंड करना सीख लेना, तीन अंक वाला कैसे करना है, देखिए खुद से प्रैक्टिस कीजिएगा, ठीक है, इसको, और ये क्वेश्चन को इम्पोर्टेंट में रखिएगा। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। सेम इसी तरह से सवाल है दोस्तों, ठीक है, जो जो ऊपर वाला किया उसी तरह से। तो आप लोग को इसमें क्या बताया, फर्स्ट और लास्ट को क्या करना है, गुना करना है। तो कितना हो जाएगा, इक्कीस आर स्क्वायर, है ना, इक्कीस आर स्क्वायर. अब इक्कीस आर स्क्वायर को हम लोग ऐसा तोड़ेंगे कि कितना आना चाहिए, टेन आर आना चाहिए, ठीक है। तो देखो इसको साथ कैसे तोड़े बताओ, इक्कीस को सात या इक्कीस, है ना, तो कितना हो जाएगा, सात या इक्कीस, और सात और तीन को जोड़ने पे दस आ रहा है, ठीक है। यही तो मेन करना था, या जोड़ने पे या घटाने पे आना चाहिए, है ना। तो यहाँ कितना हो जाएगा, सेवन आर और यहाँ थ्री आर, ठीक है। चलो अब इसको हम लोग लिखते हैं, तो लिखेंगे आर स्क्वायर प्लस इक्कीस, प्लस इक्कीस इधर लिख देते हैं। अब बीच में हम लोग कैसे लिखना है वो ध्यान देना, ठीक है। बीच में चूँकि यहाँ माइनस टेन आर लाना है, कितना लाना है, माइनस टेन आर. अब इसको कैसे लिखेंगे कि माइनस टेन आर आएगा, तो बताओ दोस्तों यहाँ पे थ्री में से सेवन को घटाएंगे, जोड़ेंगे, ठीक है, तो कितना आएगा बताओ, घट जाएगा, है ना। तो अगर हम माइनस इसमें भी रखते हैं और इसमें भी माइनस रखते हैं तो माइनस माइनस क्या हो जाएगा, प्लस, और कितना हो जाएगा टेन, और साइन किसका रहेगा, माइनस। तो इसी टाइप से आप लोग को यहाँ पे लिखना है। तो लिखेंगे यहाँ पे माइनस थ्री R minus seven R, ठीक है। अब देखो यहाँ पे कैलकुलेशन करके क्या टेन आर आ रहा है नहीं आ रहा है, तो माइनस थ्री आर और माइनस सेवन आर तो कितना हो जाएगा माइनस टेन आर, है ना, होगा ना। तो ये हम लोग का हो जाएगा इस टाइप से। मेन चीज़ होता है ना यही चीज़ बैठाना, अगर ये बैठाने आ गया तो आप लोग का आंसर हो जाएगा। अब देखो यहाँ पे हम क्या बोले कि दो दो का पेयर बनाना है, तो दो का पेयर यहाँ पे बनाओ, दो का पेयर यहाँ पे बनाओ, तो कितना हो जाएगा। अगर इसमें हम देखते हैं तो कॉमन क्या मिल रहा है, आर मिल रहा है, अंदर क्या बचा, एक आर बचा है ना, डबल आर था, यहाँ पे आर निकाल दिया तो क्या बचा, थ्री। चलो ये हो गया। इसके बाद देखो यहाँ पे माइनस सेवन आर, यहाँ पे सेवन आर और इक्कीस है, अगर इसमें हम सेवन निकाल देते हैं, ठीक है, ध्यान रखना यहाँ माइनस भी निकालें, है ना, और क्या बचा, आर बचा, और फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, हम बोले कि माइनस जब भी निकलता है तो साइन यहाँ पे चेंज हो जाता है, ठीक है, तो प्लस का माइनस हो जाएगा, और यहाँ पे सात जब निकाल दिया तो अंदर क्या बचा, तीन। और हम अभी जस्ट बताया दोस्तों, ठीक है, ये वाला और ये वाला हर हाल में बराबर आना चाहिए, तो बराबर आ गया, ठीक है। अब ये वाला पार्ट को एक जगह लिख दो, आर माइनस सेवन को एक जगह, ठीक है, और ये वाला, ये दोनों जो मिला हुआ है उसको एक जगह लिखेंगे, तो आर माइनस थ्री एक जगह, तो ये आप लोग का दो गुणनखंड हो जाएगा इसका, ठीक है। तो ये नाइन नंबर क्वेश्चन हो गया। इसके बाद हम लोग देखते हैं टेन नंबर क्वेश्चन, ठीक है। टेन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है दोस्तों, ठीक है, इसका आंसर यहीं पे हम बना दिए हैं। क्या लिखा हुआ है, x square plus six x plus nine का गुणनखंड ज्ञात करना है आप लोगों को, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए सौर समीकरण अगर हम लोग ए प्लस बी का होल स्क्वायर अगर हम लोग देखते हैं तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square two A B plus B square से तुलना करने पर, अगर हम ए प्लस बी का होल स्क्वायर में अगर हम लोग तुलना करते हैं तो देखिए कैसे आता है। देखिए x square six x nine, ठीक है, अगर इसको हम लोग तोड़ते हैं ये एक्स स्क्वायर को, तो देखिए एक्स स्क्वायर हो गया टू एक्स और थ्री होता है कि नहीं, दो तीन छः और एक्स है ना, छः एक्स हो जाएगा प्लस तीन का स्क्वायर। अब देखो ये इस टाइप से हो रहा है या नहीं हो रहा है, देखो तो ये इस टाइप से हो रहा है या नहीं हो रहा है, हो रहा है, क्योंकि ए ए के स्क्वायर के जगह में एक्स स्क्वायर, फिर टू ए बी टू लिख दिए और ए के जगह में एक्स एक्स और बी के जगह में थ्री, तो थ्री लिख दिए, plus three x square three square, ठीक है, बी का स्क्वायर में बी का स्क्वायर मतलब थ्री का स्क्वायर। अब देखो जब ये पार्ट को हम लोग इस टाइप से लिख सकते हैं तो इसको हम लोग ये नहीं लिख सकते हैं ए प्लस बी का होल स्क्वायर, है ना, जब इतना हम लिखे दिए तो ये वाला नहीं लिख सकते, लिख सकते हैं तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर, यानी कि उसको दो बार लिख दो, जैसे कि पाँच का अगर स्क्वायर लिखते हैं तो पाँच को दो बार लिखेंगे ना जी, पाँच इंटू पाँच, तो यहाँ पे एक्स प्लस थ्री का होल स्क्वायर लिखें तो एक्स प्लस थ्री और एक्स प्लस थ्री, है ना, तो ये हो जाएगा इसका टेन का। इसी तरह से हम लोग देखते हैं एलेवन का, एलेवन का क्या करना है आप लोग को, तो सर समीकरण ए माइनस बी का होल स्क्वायर अगर हम लोग देखते हैं तो A square minus two A B plus B square के तुलना करने पर, ठीक है, इससे हम लोग अगर तुलना करते हैं तो देखो सबसे पहले आपको जो क्वेश्चन दिया हुआ है वो यहाँ है, ठीक है। उसके बाद इसको हम लोग नहीं लिख सकते हैं नाइन नाइन वाई स्क्वायर को थ्री थ्री वाई स्क्वायर लिख सकते हैं, minus two x two a a के जगह में थ्री वाई और बी बी के जगह में टू, और यहाँ जो फोर दिया हुआ है फोर को हम लोग लिख सकते हैं टू एक्स का स्क्वायर। और देखो बीच वाला के बराबर देखो बारह वाई आ रहा है कि नहीं आ रहा है, दो दूनी चार दिया बारह, बारह वाई आ रहा है, ठीक है। अब हम लोग इस टाइप से जब हो गया तो क्या इस टाइप से लिख सकते हैं या नहीं लिख सकते हैं? बिल्कुल लिख सकते हैं। तो यहाँ लिख देंगे हम लोग थ्री वाई माइनस टू का होल स्क्वायर, ठीक है। इसको हम लोग दो जगह भी लिख सकते हैं, है ना, ऐसे भी लिख सकते हैं हम लोग थ्री वाई माइनस टू एक जगह, चूँकि स्क्वायर लगा हुआ तो दो बार नहीं लिख सकते हैं, थ्री वाई माइनस टू, ठीक है। तो इस तरह से भी हम लोग इसका गुणनखंड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद हम लोग ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन देखते हैं। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, सोलह एम स्क्वायर माइनस पच्चीस का गुणनखंड ज्ञात करें, ठीक है। तो सर समीकरण आप लोग देखिए, a square minus b square का फार्मूला क्या होता है बताओ, a plus b into a minus b होता है ना, हाँ, से तुलना करने पर। अब देखो ये सोलह एम स्क्वायर और पच्चीस को अगर हम लोग तोड़ते हैं तो सोलह को हम लोग लिख सकते हैं फोर एम एस फोर का फोर एम का होल स्क्वायर, हाँ तो लिख दिए। उसके बाद पच्चीस को लिख सकते हैं पाँच का स्क्वायर, तो पाँच का स्क्वायर यहाँ पे लिख दिए। अब देखो ये अगर हम लोग देखते हैं ए स्क्वायर और ये माइनस बी स्क्वायर, तो इसको हम लोग तोड़ेंगे अगर तो कितना हो जाएगा a plus b into a minus b, तो ये हो जाएगा इसका आंसर ट्वेल्व का। उसके बाद हम लोग थर्टीन का देखते हैं, थर्टीन क्या लिख रहा है, x square plus six x plus five का गुणनखंड ज्ञात करना है, ठीक है। तो इसको गुणनखंड कैसे करना है, तो सेम ऊपर वाला जो क्वेश्चन बताएं उसी का हम इसमें सॉल्यूशन पहले से कर दिए, देख लो एक बार, ठीक है। फर्स्ट लास्ट को क्या बोले थे जी, गुना करने, तो फर्स्ट लास्ट को गुना करेंगे तो कितना हो जाएगा फाइव एक्स स्क्वायर, कितना हो जाएगा फाइव एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसको ऐसा तोड़ेंगे कि जोड़ने घटाने पे कितना आना चाहिए सिक्स एक्स, तो ऐसा ले सकते हैं फाइव फाइव एक्स इंटू एक एक्स, तो दोनों को अगर गुना करते हैं तो फाइव एक्स स्क्वायर तो हो ही जा रहा है यहाँ पे, और फाइव एक्स और एक एक्स कितना हो जाएगा सिक्स एक्स। अब देखो ये फर्स्ट पार्ट को हम लोग लिख दिए और लास्ट पार्ट को हम लोग लिख दिए। अब बीच वाला पार्ट को हम लोग कैसे लिखना है वो देखो, बीच वाला पार्ट को कैसे लिखना है, तो ऐसे लिख सकते हैं x plus five y five x है ना, तो सिक्स एक्स हो ही जाएगा, हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अब देखो दो दो का पेयर बनाना है, क्या करना है, दो दो का पेयर बनाना है। तो देखो ये वाला पेयर और ये वाला पेयर, तो यहाँ पे दोनों में कॉमन ले रहे हैं तो x निकल गया, अंदर क्या बचा x और प्लस वन बचा, जब x बाहर निकल गया तो वन बचा है ना, फिर प्लस यहाँ फाइव बाहर निकाल दिए तो अंदर क्या बचा x बचा, और यहाँ फाइव बाहर निकाल दिया तो क्या बचा वन, ठीक है। और हम क्या बोले थे कि ये वाला हर हाल में क्या आना चाहिए, बराबर आना चाहिए, ठीक है। अब देखो हम बोले कि ये वाला पार्ट को, ये वाला और ये वाला एक जगह लिख दो, ठीक है, एक्स प्लस पाँच, और ये ये दोनों को एक जगह लिख दो, ये दोनों को एक जगह लिख दो, तो ऐसा हो गया, दोनों को एक जगह लिख दिया हम लोग, ठीक है। तो ये हम लोग हो गया थर्टीन नंबर क्वेश्चन। इसके बाद हम लोग फोर्टीन नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, एग्जाम में आने की संभावना इसमें ज़्यादा है। चलो इसको हम लोग अगर देखते हैं एक्स स्क्वायर को, तो ऐसा लिख दो यहाँ पे एक्स का होल स्क्वायर, माइनस नाइन को हम लोग लिख सकते हैं थ्री का होल स्क्वायर। अब देखो ये कौन सा फार्मूला में आप लोग का मैच कर रहा है वो देखो, कौन सा, A square minus B square. और इसका फार्मूला क्या होता है जी बताओ, इसका फार्मूला होता है A plus B into A minus B, ठीक है, इंटू में है, ध्यान रखना। तो यहाँ पे देखो जब इस फॉर्म में जब दिया हुआ है तो इसको लिखेंगे ए प्लस बी यानी कि एक्स प्लस थ्री और एक्स माइनस थ्री, ठीक है, A plus B into A minus B. तो इस तरह से हम लोग इसको गुणनखंड कर देंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, बी नंबर इसका, इसी का बी है, तो हम लोग इसको ऐसा नहीं सकते हैं टू एक्स का फोर एक्स स्क्वायर को टू एक्स का होल स्क्वायर लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं। पच्चीस वाई स्क्वायर को लिख सकते हैं फाइव वाई का होल स्क्वायर, बिल्कुल लिख सकते हैं। अब देखो ये हो गया आपका फार्मूला कौन सा, वही वाला, ठीक है, A square minus B square. और इसका फार्मूला आप लोग का होता है, इधर बना देते हैं, इसका फार्मूला होता है A plus B into A minus B, ठीक है, ए माइनस बी। तो अगर इसको हम लोग लिखते हैं तो लिख सकते हैं two x plus five y एक जगह, ए प्लस बी वो हो गया, ए माइनस बी लिखेंगे तो ए माइनस बी लिखेंगे, कैसे हम लोग लिखेंगे, two x minus five y, ठीक है। तो ये इसका हो जाएगा गुणनखंड, ठीक है। उसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, पंद्रह नंबर सवाल। पंद्रह नंबर सवाल क्या कह रहा है, M square plus M minus fifty six का गुणनखंड ज्ञात करना है। तो सेम उसी तरह से सवाल है दोस्तों, ठीक है, फर्स्ट लास्ट को गुना करने वाला है। चलो देखते हैं हम लोग पढ़ के इसमें जैसे लिखा उस टाइप से पढ़ते हैं एक बार, ठीक है। इसका सॉल्यूशन हिंदी से लिख दिए हैं। दो ऐसी संख्या चाहिए जिसको गुना करने पर minus fifty x fifty six और जोड़ने घटाने पर एक एक्स आई। वही चीज़ बताएं, फर्स्ट लास्ट को गुना करने पर कितना आना चाहिए, माइनस फिफ्टी सिक्स, और जोड़ने घटाने पे कितना आना चाहिए, वन आना चाहिए, वन यानी कि वन एम, ठीक है। अतः वैसे दो संख्या आठ और कितना है, सात है, तो छप्पन को अगर हम लोग तोड़ते हैं तो कितना हो जाएगा, आठ और सात, टूटेगा कि नहीं, और आठ सात आठ में सात घटाएंगे तो एक बच ही जाएगा, है ना। अब देखो लिखना कैसे यहाँ पे ध्यान दो, इसको अगर हम लोग लिखते हैं तो एम स्क्वायर को एम स्क्वायर शुरू वाला लिख दिए और लास्ट वाला माइनस फिफ्टी सिक्स लिख दिया। अब बीच वाला कैसे लिखो, देखो एट एम में माइनस सेवन एम अगर घटाते तो एक एम बचेगा या नहीं बचेगा, सो बताओ, बचेगा, है ना, दोनों को घटाने पे। अब इसके बाद देखो, अब बोले थे हम इसके बाद यहाँ से कि दो दो का पेयर बनाना है आप लोग को, तो दो दो का पेयर बनाएंगे तो यहाँ से एम कॉमन निकल गया तो क्या बचा अंदर में, एम प्लस एट, ठीक है। उसके बाद माइनस सेवन को कॉमन ले लिया तो क्या बचा, एम प्लस एट, ठीक है। माइनस कॉमन निकला तो यहाँ साइन क्या हो जाता है, प्लस हो जाता है, है ना, यहाँ पे नहीं होगा, नीचे होगा प्लस, तो ये प्लस हो गया। अब यहाँ पे हम क्या बोले थे कि ये वाला पार्ट को एक जगह, ठीक है, ये वाला और ये वाला एक जगह, तो यानी कि एम माइनस सेवन को एक जगह और ये वाला दोनों पार्ट को एक जगह लिखो, तो लिखेंगे एम प्लस एट एक जगह, ठीक है। तो ये हो जाएगा आप लोग का गुणनखंड, है ना। देखिए दोस्तों इस तरह से सवाल आप लोग का हंड्रेड परसेंट एक ठो रहेगा, एक या दो या तीन रहेगा। देखिए इस हम जो बनाए हैं बीस क्वेश्चन, ठीक है, इसमें बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट डाल दिए हैं क्वेश्चन, ठीक है। आप इसको पूरा का पूरा देखिए और अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव को भी शेयर कीजिए, ठीक है, ताकि उनको भी इन जो भी ये दिया गया है, ठीक है, जो भी बता रहे हैं वो उनको भी फ़ायदा मिले, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सोलह नंबर। हाँ लिखा हुआ है सेवन एक्स स्क्वायर माइनस उन्नीस एक्स माइनस सिक्स का गुणनखंड ज्ञात करें। फिर से उसी टाइप से सवाल, तो आपको क्या करना है, फर्स्ट और लास्ट को गुना करना है। तो क्या हो जाएगा, सात छक बयालीस, तो बयालीस एक्स स्क्वायर। अब इसको ऐसा तोड़ना है कि जोड़ने घटाने पे कितना आना चाहिए, उन्नीस एक्स आना चाहिए, ठीक है। तो इसको कैसे तोड़े बताओ, हम्म, सात छक बयालीस, सात और छः कितना हो जाएगा, सात और छः तेरह हो जाएगा, नहीं हो जाएगा। अच्छा इक्कीस दूनी बयालीस हो रहा है, ठीक है, इक्कीस दूनी बयालीस, इक्कीस एक्स और टू एक्स। और देखो इक्कीस में से अगर दो को घटा देते हैं तो उन्नीस बचता है या नहीं बचता है। हम बोले कि फर्स्ट लास्ट को गुना करो, जोड़ने घटाने पे ऐसा संख्या आना चाहिए जो बीच वाले के बराबर होता हो, ठीक है, जोड़ने घटाने पे। अब देखो हम लोग को पता चल गया इक्कीस दूनी होता है बयालीस और घटाने पे उन्नीस हो रहा है। अब इसको हम लोग लिखेंगे कैसे, सेवन एक्स स्क्वायर लिखेंगे माइनस सिक्स एक जगह लिखेंगे, लिख दिए इतना। उसके बाद बीच वाला कैसे लिखना है वो ध्यान रखना है आप लोग को। इक्कीस और कितना बोले थे हम, इक्कीस और कितना बोले थे, इक्कीस और टू है ना। तो इसको लिखेंगे, माइनस में लाना है तो बड़ा छोटा में से बड़ा को घटाएंगे तो mine plus two x minus twenty one x, ठीक है। अब देखो दोनों को घटाने पे आ रहा है कि नहीं, माइनस उन्नीस एक्स बिल्कुल आ रहा है, ठीक है। टू एक्स में से इक्कीस एक्स को घटाएंगे तो माइनस उन्नीस एक्स बचेगा। अब इसको हम लोग को क्या बोले थे कि दो दो का पेयर बनाना है आप लोग को, दो दो का पेयर बनाओ यहाँ पे और दो का यहाँ का पेयर बनाओ, तो हो जाएगा यहाँ पे सेवन को कॉमन ले लो और एक्स भी कॉमन मिल रहा है इसमें, ठीक है। अंदर में क्या बचा, एक्स। अच्छा सेवन तो कॉमन नहीं मिल रहा है जी, एक मिनट, सेवन कॉमन नहीं मिल रहा है इसमें, इसमें मिल रहा है आप लोग को सिर्फ एक्स कॉमन मिल रहा है। अंदर क्या बचा, सेवन, और यहाँ पे क्या बचा, प्लस, और यहाँ पे टू तो कॉमन नहीं निकला है ना, तो यहाँ टू टू हो जाएगा और एक्स, अच्छा यहाँ पे सेवन एक्स भी बचेगा है ना, चूँकि एक एक्स बाहर निकला ना। हाँ अब ये हो गया आप लोग का एक साइड का। अब दूसरा साइड का देखिए कैसे करना है, तो माइनस कॉमन निकला है, माइनस कॉमन निकला है तो जानते ही हैं आप लोग कि वहाँ प्लस हो जाएगा। अब यहाँ पे कॉमन क्या निकलेगा, तो तीन कॉमन निकलेगा, चूँकि तीन ये भी कट रहा है और तीन ये भी कट रहा है। अंदर क्या बचा, सेवन है ना, और एक्स, सत्य इक्कीस एक्स हो गया यहाँ तक का। इसके बाद माइनस माइनस वाला क्या जब कॉमन निकल गया तो यहाँ क्या हो जाएगा, प्लस, और यहाँ पे तीन दूनी छः। और हम क्या बोले थे दोस्तों कि ये वाला हर हाल में क्या आना चाहिए, बराबर आना चाहिए, तो बराबर तो आ ही गया है ना। अब क्या बोले कि ये वाला पार्ट को ये वाला और ये वाला पार्ट को एक जगह, तो x माइनस थ्री को एक जगह, ठीक है, और ये वाला और ये वाला दोनों को एक ही जगह लिखते हैं हम लोग, तो सेवन एक्स प्लस टू, ठीक है। तो उम्मीद करते हैं ये भी आप लोग को समझ में आ गया होगा, ठीक है। नोट डाउन करते जाओ साथ साथ में, ठीक है। चलिए उसके बाद हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन, सत्रह नंबर सवाल। चलिए सत्रह नंबर सवाल क्या है यहाँ पे, निम्नलिखित का विभाजन करें। तो भाग करना है दोस्तों, सबसे आसान क्वेश्चन है यहाँ पे। आप लोग को भाग कैसे करेंगे हम लोग देखिए, हाँ यहाँ पे लिखेंगे नाइन्टी वन वाई थ्री बट्टा तेरह वाई, ठीक है। इसको अगर हम लोग तोड़ते हैं तो कैसे लिखेंगे बताओ, तेरह सत्ते इक्यानवे, ये तो कट गया, into y into y into y, ये लिख दिए ऊपर का पार्ट। नीचे का पार्ट कैसे लिखेंगे, नीचे का पार्ट देख लो, तेरह वाई को हम लोग तेरह इंटू वाई, अब देखो दोनों में क्या क्या कट रहा है, तो तेरह कट रहा है, तेरह काट दिए, वाई कट रहा है, वाई काट दिए, ऊपर क्या बचा जी, नीचे तो खत्म, ऊपर क्या बचा सेवन वाई स्क्वायर, तो सेवन वाई स्क्वायर, चूँकि वाई वाई दो हो गया तो सेवन वाई स्क्वायर। तो ये भाग करना आसान है सबसे, ठीक है। इसी के बाद हम लोग देखते हैं इसका नेक्स्ट वाला क्वेश्चन। हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है यहाँ पे देख लो एक बार, लिखा हुआ है एक सौ चवालीस, एक सौ चवालीस एक्स का power four divide minus twelve x का स्क्वायर, यही क्वेश्चन है यहाँ पे। हाँ अच्छा मिस हो गया, फिर से लिख देते हैं इसको, है ना। एक सौ चवालीस एक्स का पावर फोर बटा माइनस बारह एक्स स्क्वायर, ठीक है। इसको कैसे लिखेंगे सबसे पहले वो देखो, एक सौ चवालीस को हम लोग कैसे लिखते हैं, बारह इंटू बारह, है ना, और इंटू एक्स का पावर, एक्स का स्क्वायर है तो लिख, एक्स का पावर फोर है तो x square into x square लिख सकते हैं। आप पूरा एक्स को पूरा एक्स भी लिख सकते हैं, दिक्कत नहीं है यहाँ पे, एक्स स्क्वायर, ठीक है। उसके बाद नीचे को कैसे लिखेंगे हम लोग, माइनस बारह और इंटू एक्स स्क्वायर, ठीक है। अब देखो यहाँ पे क्या करना है आप लोग को, जो कट रहा है वो काट देना है, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, और यहाँ माइनस बारह और ये बारह कट गया, माइनस अभी नहीं कटा हुआ है, ठीक है, बारह बारह कट गया, और कुछ बचा है, और कुछ कटना है, नहीं कटना, तो बारह क्या बचेगा, बारह एक्स स्क्वायर, ऊपर बारह और एक्स स्क्वायर बचा, साइन किसका रहेगा, माइनस का रहेगा, ठीक है। तो ये हो जाएगा इसका आप लोग का आंसर, ठीक है। तो ये एक अभी बना दिए थे, बी वाला भी बन गया। चलिए इसके बाद हम लोग अट्ठारह नंबर सवाल देखते हैं। इसमें भी आप लोग को क्या करना है, भाग देना है, ठीक है। तो इसको हम लोग सबसे पहले ये वाला पार्ट को हम लोग सबसे पहले लिखते हैं five into x into x into x, ठीक है। चूँकि एक्स को तीन बार है तो तीन लिख दिए, माइनस ये सबसे भाग देना है ना, तो सबसे भाग दे देते एक एक करके। यहाँ पे फाइव हो जाएगा, यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, फिर यहाँ पे क्या हो जाएगा, माइनस, ठीक है, पंद्रह एक्स स्क्वायर यानी कि पाँच इंटू तीन इंटू एक्स इंटू एक्स बटा फाइव एक्स इंटू एक्स लिख दो यहाँ पे, है ना, फाइव इंटू एक्स, ठीक है। उसके बाद फिर आगे वाला भी लिखेंगे इसी तरह से, प्लस पच्चीस एक्स वाला में, है ना, इधर जगह नहीं है तो इसको सबसे पहले नीचे भी नीचे लिख देते हैं, ठीक है, प्लस पच्चीस एक्स है ना, तो पाँच इंटू पाँच इंटू एक्स बटा में क्या हो जाएगा, फाइव इंटू एक्स। अब सबको तोड़ दो, पाँच से पाँच कट गया, पाँच से पाँच कट गया, एक्स से एक्स कट गया, ऊपर क्या बचा, सिर्फ एक्स स्क्वायर बचा, ठीक है, ध्यान रखना। इसमें भी पाँच कट गया, इसमें पाँच कट गया, एक्स कट गया, एक्स कट गया, ऊपर क्या बचा, थ्री और एक्स बचा, ठीक है। यहाँ पे फाइव कट गया, फाइव कट गया, क्या बचा, अब एक और फाइव, अच्छा एक्स था ना यहाँ पे, हाँ एक्स था, तो एक्स कट गया और एक्स कट गया, तो अब देखिए यहाँ पे क्या बचा, फाइव। अब तीनों में क्या क्या बचा सो दे ध्यान देना, ठीक है, बराबर करके यहाँ लिखेंगे, तो एक्स स्क्वायर बचा और क्या बचा, माइनस था, माइनस लिखेंगे, और यहाँ पे थ्री और एक्स बचा तो थ्री एक्स, और यहाँ पे क्या बचा जी, सिर्फ का सिर्फ फाइव बचा था ना, हाँ फाइव बचा था, तो फाइव बचा था तो कितना लिखेंगे, प्लस फाइव, चूँकि प्लस है यहाँ पे तो प्लस फाइव, तो ये हो जाएगा आप लोग का आंसर इसका, ठीक है। चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, हाँ इसका भी विभाजन करने बोल रहा है, ठीक है। देखिए दोस्तों यहाँ पे आप अलग अलग भी कर सकते हैं, हम उसमें अलग अलग कर दिए थे, ठीक है, तो यहाँ पे अलग अलग भी कर सकते हैं, कॉमन में निकाल सकते हैं। तो सबसे पहले इसको लिखते हैं थ्री ए माइनस नाइन बटा तीन, ठीक है। ऊपर वाला को कॉमन अगर निकालते हैं तो कितना लिख सकते हैं, थ्री को कॉमन निकाल दो, क्या बचा अंदर में, ए माइनस थ्री बचा, ठीक है, और नीचे क्या था थ्री, तो थ्री से थ्री कैंसिल, ऊपर क्या बचा ए माइनस थ्री, तो ये हो जाएगा आप लोगों का क्या आंसर, ठीक है, ए माइनस थ्री क्या हो जाएगा आंसर। चलिए इसके बाद हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बीस नंबर सवाल है, हम्म बीस नंबर सवाल क्या है यहाँ पे, माइनस बत्तीस एक्स का power four divide x eight x square, ठीक है। तो सेम उसी तरह से लिख देंगे हम लोग सबसे पहले जैसे है वैसे, ठीक है, जिस तरह से हम लोग लिखते आ रहे थे तो लिख दिए। अब देखो ये बत्तीस को अगर हम लोग तोड़ते हैं तो कैसे तोड़ सकते हैं, तो दो दूनी दो इंटू दो इंटू दो इंटू पाँच बार लिखेंगे तो बत्तीस हो जाएगा, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह बत्तीस, है ना। फिर एक्स का पावर फोर है तो कितना बार लिख देंगे यहाँ पे, फोर बार लिख देंगे, है ना। उसके बाद नीचे क्या है एट एक्स स्क्वायर, तो two into two into two eight हो गया और एक्स स्क्वायर। अब उसके बाद देखो जो जो कट रहा है उसको काट देंगे, टू टू से टू टू कट गया, टू से टू कट गया, टू से टू कट गया, एक्स से एक्स और एक्स से एक्स। ऊपर क्या बचा मेन चीज़, ठीक है, ऊपर बचा माइनस टू और टू, माइनस टू और टू बचा, और क्या बचा एक्स और एक्स बचा, तो एक्स और एक्स बच गया, तो कितना हो जाएगा फोर एक्स स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो डिवाइड करना सबसे आसान है, डिवाइड वाला जो है ना सबसे आसान है, ठीक है। उसके बाद हम लोग देखते हैं इसका लास्ट क्वेश्चन, हाँ nine x y square z और डिवाइड थ्री एक्स वाई, तो नाइन वाला को तोड़ देगा हम छोटा कर दो तो तीन तिया नौ हो जाएगा सबसे पहली बात, और यहाँ पे x का x लिख दिए, y स्क्वायर को दो बार y लिख दिए और z को z लिख दिए और डिवाइड में लिख दिए three x y, three into x y into y, ठीक है। जो जो कट गया काट दिए, थ्री से थ्री कटा, x से x कटा, y से y कटा, ऊपर क्या बचा, थ्री बचा एक ठो, ठीक है, थ्री बचा, y बचा और z बचा, ठीक है। तो थ्री बचा, y बचा, z बचा, तो थ्री वाई जेड, ठीक है। तो ये था दोस्तों आप लोग का बीस महत्वपूर्ण क्वेश्चन, ठीक है। ये बीस आप लोग का महत्वपूर्ण क्वेश्चन था, आप लोग इसको बनाओ, ठीक है, और इसको वीडियो को देखो, ठीक है, किस टाइप से हम बनाए हैं उसी टाइप से आप लोग को बनाना है। तो दोस्तों ये था आप लोग का गुणनखंड चैप्टर का, ठीक है। इसके बाद जो आप लोग का नेक्स्ट चैप्टर है दो चर वाले रैखिक समीकरण, ठीक है, वो लेकर आएंगे आऊँगा, ठीक है। तो ये आप लोग को दो दिन का लगातार है, ठीक है, दो दिन में आप लोग को ये छः चैप्टर को हम कवर करवा देंगे, ठीक है। तो उस वीडियो को पाने के लिए आप लोग सबसे पहले अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। और इस वीडियो को हम Playlist में डाल देंगे, ठीक है, Term 2 8 का Playlist में डाल देंगे, तो वहाँ से आप लोग इसको देख सकते हैं, ठीक है।